बीजेपी के नेता छप्पन इंच की चौड़ी छाती करके कहते थे, मोदी है तो मुमकिन है। छप्पन इंच की चौड़ी छाती करके कहते थे, मोदी है तो मुमकिन है। और मोदी ने जहाँ पर पैर रख दिया, मोदी की जहाँ पर रैली हो गई, वो सीट तो बीजेपी की जीत हो गई, समझो मान लियो। और ये जो है वो नारा दम्भ भर करके जो है वो लगाते थे कि मोदी है तो मुमकिन है। मैं आपको वो सीटें बताता हूँ जहाँ पर मोदी ने रैलियाँ की और बीजेपी हार गई। मैं वो सीट आपको बताता हूँ जहाँ पर अमित शाह ने रैलियाँ की और बीजेपी हार गई। और वो सीटें मैं आपको बताता हूँ जहाँ पर राहुल ने रैलियाँ की और वहाँ पर कांग्रेस की प्रचंड जीत हुई है। सोचिए, आज राहुल की राहुल की रैली से जो है वो जीत की गारंटी है, मोदी की रैली से जीत की गारंटी नहीं है। अमित शाह की अमित शाह की रैली से जीत की गारंटी नहीं है। ये जो है वो स्थिति आज पैदा हो, हो गई है देश के अंदर। मोदी है तो मुमकिन नहीं, मोदी है तो नामुमकिन है। ये जो है वो नारा बन गया है। आपको स्ट्राइक रेट आपको दिखाता हूँ। ये आप देखिए, मोदी, अमित शाह और राहुल, ये तीनों का स्ट्राइक रेट जो है वो आपको दिखाता हूँ। तीनों का स्ट्राइक रेट। सबसे पहले जो है वो आप राहुल का स्ट्राइक रेट देखिए। राहुल का स्ट्राइक रेट देखिए, राहुल ने 22 रैलियाँ की, 22 रैलियाँ जो है वो राहुल ने यहाँ पर की है और 22 रैलियों में से 16 में जो है वो जीत हासिल हुई है। तिहत्तर परसेंट का स्ट्राइक रेट है। 22 रैलियाँ की है, 16 में जीत हुई है, 6 में हार हुई है। यह राहुल का स्ट्राइक रेट है। अब उसके साथ में उसके साथ में आप अमित शाह का भी देखिए, फिर मैं आपको नरेंद्र मोदी का भी दिखाता हूँ। अमित शाह की देखिए क्या फजीयत हुई है। अमित शाह की हालत देखिए आप, 30 रैलियाँ की हैं, 30 रैलियाँ जो है अमित शाह ने की और बताया मुसलमान आरक्षण, ये वो, हिजाब, हलाला, बीफ बैन, पीएफआई, सारी बातें बताई, लेकिन 11 में जीत हासिल हुई है, सैंतीस परसेंट पासिंग मार्क मिले केवल। यहाँ पर मेरिट में जो है वो राहुल गांधी आ रहे हैं और ये पासिंग मार्क से पास हो रहे हैं केवल। और देखिए 19 में जो है वो हार हो गई है, तिरसठ परसेंट से जो है स्ट्राइक रेट, हार का स्ट्राइक रेट है। ये अमित शाह की हालत है। अब आइए जरा मोदी साहब को लेकर के आप मोदी जी का आप देखिए, मोदी जी ने क्या हालत है मोदी की, ये आप देखिए मोदी की जो स्ट्राइक रेट रैलियाँ हैं उसको मैं आपको दिखाता हूँ। मोदी का देखिए, मोदी की हालत क्या है। मोदी की रैलियों का यह माना जाता है कि मोदी ने जहाँ पर रैली कर दी वहाँ पर तो भाजपा जीत गई, लेकिन क्या वाकई ऐसा हो रहा है? ये देखिए आप, मोदी ने जो है बयालीस रैलियां की है। अब रैली करने में साहब का कोई जो है वो बराबर का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। राहुल 22 और ये 42। मोदी ने जो है वो 42 यहां पर रैलियां की और 42 रैलियों में से 21 में जीत हुई है और 21 में हार हुई है। ये मोदी साहब का करिश्मा देखिए आप, ये है मोदी साहब। आज गारंटी नहीं है, आज फिफ्टी फिफ्टी है, आज गारंटी नहीं है कि किधर जो है वो बाजी जाएगी। पहले बीजेपी के लोग बड़े कहते थे मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो छप्पन इंच की छाती है, मोदी है तो मोदी ने पैर रख दिया, मोदी ने रैली कर दी तो जीत हो गई। अब दूसरी बात आप देखिए, ये देखिए चैनल वाले पहले क्या लिखते थे, मोदी है तो यूपी मुमकिन है, ये लिखते थे, मोदी है तो यूपी मुमकिन है। लेकिन आज क्या, आज देखिए आप, नड्डा साहब मुमकिन है। पहले क्या अमित ये जो है वो कभी राष्ट्रीय अध्यक्ष थोड़ी ना थे, पहले भी तो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह थे, अमित शाह की फोटो नहीं थी। मोदी है तो यूपी मुमकिन है। यूपी का जीत का क्रेडिट किसको? नरेंद्र मोदी को। आज कर्नाटक की हार का क्रेडिट नड्डा साहब बेचारे यहां पर, नड्डा साहब देखिए आप, नड्डा साहब की जिम्मेदारी लगा दी है। अब तीसरी चीज आप देखिए, जब तुलना करें तो थोड़ा और जम करके और गहराई में उतर कर करिए। एक तरफ जो है वो नरेंद्र मोदी हिंदू हृदय सम्राट, ये तमाम ना जाने क्या क्या बातें कहते हैं। कर्नाटक के अंदर जो है, कर्नाटक में पिचासी परसेंट हिंदू, जिनके लिए वो काम करने का दावा उनके समर्थक करते हैं, पिचासी परसेंट हिंदू, तब भी यहां पर जो है वो बीजेपी हार गई, बीजेपी हार गई और सबसे बुरी हार हुई है, हार नहीं हुई है, सबसे बुरी हार हुई है। दूसरी तरफ आप देखिए राहुल गांधी, राहुल गांधी की भारत यात्रा का असर आप देखिए। राहुल गांधी की यात्रा यहां से शुरू होती है और राहुल गांधी की यात्रा वो इक्यावन, इक्यावन जो है विधाय विधानसभाओं के अंदर से होकर के गुजरती है और इक्यावन में से, इक्यावन में से राहुल की यात्रा जहां जहां से होकर के गुजरी, उन इक्यावन विधानसभाओं में से सैंतीस पर, सैंतीस पर जो है वो कांग्रेस को जीत हासिल हुई है। ये राहुल का स्कोर कार्ड है और मोदी का स्कोर कार्ड आपके सामने। डबल इंजन की सरकार, ये सरकार, वो सरकार, लेकिन देखिए सरकार क्या हालत हो गई आपकी। और ये तो अभी शुरुआत है, यहां से धीरे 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 ये यात्रा यहां पर पहुंची थी साहब, ये तो शुरुआत है। और अब बड़ा अगला राज्य यहां पर मध्य प्रदेश भी आएगा, राजस्थान भी आएगा, और इधर छत्तीसगढ़ में जो है वो कांग्रेस की भूपेश बघेल की सरकार है, जो कि बेरोजगारी के मामले में, बेरोजगारी के मामले में सबसे ज्यादा रोजगार देने वाले प्रदेशों के अंदर जो है वो भूपेश बघेल की सरकार की गिनती होती है। तो ये देखिए क्या हालत हो गई है साहब। मोदी है तो मुमकिन है का जो नारा देते थे, जो दम्भ भरते थे, मोदी है तो मुमकिन है, लेकिन आज राहुल जो है वो जीत की गारंटी है।
राहुल है तो रास्ता है, ये जो है वो नई लाइन निकली, निकल रही है और राहुल जो है वो जीत की गारंटी बन रहे हैं। मोदी जो है वो हार की गारंटी यहां पर, अमित शाह जो है वो हार की गारंटी। क्या हालत हो गई है साहब, सोचिए जरा। और जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है, बीजेपी ने ऐसा नहीं है कि मोदी को उतार दिया एकदम से जो है वो ऐसे क्षेत्र में जहां पर बीजेपी का कोई नाम लेवा नहीं है, वहीं पर उतारा गया होगा जिन सीटों से उम्मीद होगी, और उन सीटों में भी यह हालत हुई है। और मैंने आपको सुबह आंकड़ा दिखाया था, सुबह मैंने आपको जो है वो आंकड़ा दिखाया था और मैंने आपको सुबह जो है वो बताया था कि किस तरह से, किस तरह से जो है वो बीजेपी की हार हुई है। और लिंगायत जो है, लिंगायत, लिंगायत की उनहत्तर सीटें हैं जो कि बीजेपी का परंपरागत वोटर माना जाता है लिंगायत, और उनहत्तर में से जो है बीस सीटें केवल बीजेपी को मिली, बीस सीटें, और पैंतालीस सीटें जो हैं, पैंतालीस सीटें कांग्रेस को चली गई। क्या कहेंगे आप? आप जो है डबल इंजन की पूरी ताकत लगाने के बावजूद ये उनहत्तर सीटों में से कम से कम ऐसा तो होना चाहिए था कि कम से कम जो है वो पचास परसेंट, चालीस परसेंट सीटें आपकी निकल करके आती, लेकिन आप तो जो है वो बीस पर, बीस पे आ गए, फिफ्टी परसेंट भी जो है वो नहीं है। तो ये हालत है साहब, किस तरह से जो है मोदी है कि मुमकिन है का जो नारा जो है वो गढ़ा गया। लेकिन अब सवाल बड़ा है, सवाल कर्नाटक तक नहीं है, सवाल बड़ा है। और सवाल क्या है वो मैं आपको दिखाता हूं। सवाल बड़ा है और ये आप सवाल देखिए, सवाल जो है वो ये है कि क्या वाकई अब जो है यहां पर आप सोचना पड़ेगा। सवाल यहां पर आ गया है और सवाल मैं आपको बताता हूं कि सवाल अब क्या है। यह सवाल है, देखिए आप सवाल मैं आपको दिखा रहा हूं। सवाल यह है कि मोदी है तो मुमकिन है का जो नारा दिया जाता था और बीजेपी में बताया जाता था कि बीजेपी की डबल इंजन की सरकार जीत की गारंटी है, इतना काम कर दिया कि इतना विकास कर दिया, जीत की गारंटी है। लेकिन यह मानचित्र आज की तारीख का आप देखिए, और गुजरात और यूपी के अलावा, गुजरात और यूपी के अलावा कहीं पर ऐसी जगह नहीं है जो वहां पर बीजेपी अपने दम पर सरकार बना पाए। गुजरात के अलावा कहीं पर और कोई गारंटी नहीं ले सकता कि बीजेपी हजार परसेंट जीतेगी। यूपी के अलावा कोई और, यूपी की गारंटी जो है वो भी ले सकते थे, लेकिन अब शायद यूपी की भी गारंटी नहीं है। लेकिन फिर भी मान लीजिए कि यूपी, ये यूपी है यहां पर, यूपी और गुजरात, इन दोनों की गारंटी जो है हो सकता है कि कोई ले ले, लेकिन शिवराज सिंह चौहान की गारंटी नहीं है एमपी की। महाराष्ट्र की तो आप छोड़ ही दीजिए, वहां पर तो वैसे ही जोड़ तोड़ की सरकार चल रही है। हरियाणा में जोड़ तोड़ की सरकार है, उत्तराखंड एक छोटा राज्य है, उसमें भी सीएम बदलने पड़े, कितनी बार बदलने पड़े, मोदी को फोन करना पड़ा, क्या कुछ हुआ, सारी बातें हैं। तो ये सारी चीज है देश की राजनीति की हकीकत आप देखिए। और मोदी है तो मुमकिन है, या मोदी है तो नामुमकिन अब हो गया है। और क्या अब यह सीधा रास्ता 2024 की तरफ जा रहा है? बड़ा सवाल ये।
क्या आप 2024 में भी जैसे राज्यों से बीजेपी को नकार दिया गया, जैसे तमाम अलग अलग स्टेट में नरेंद्र मोदी के चेहरे को नकार दिया गया, क्या अब 2024 के अंदर 2024 के अंदर भी बीजेपी को ऐसे ही नकार दिया जाएगा या तस्वीर कुछ और होगी? यह सवाल आपके लिए है। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।